इस वीडियो में हम लोग इकोनॉमिक्स के कुछ परीक्षा उपयोगी तत्व देखेंगे। अर्थशास्त्र की परिभाषा। रॉबिन्स, अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो कि लक्ष्यों एवं वैकल्पिक उपयोगों वाले सीमित साधनों के परस्पर संबंधों के रूप में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। मार्क्स, अर्थशास्त्र का उद्देश्य मानव समाज की प्रगति के नियम की खोज करना है। बेनहम, अर्थशास्त्र उन तत्वों का अध्ययन है जो रोजगार और जीवन स्तर को प्रभावित करते हैं। प्रोफेसर फ्रेडमैन, अर्थशास्त्र कभी वास्तविक विज्ञान होता है और कभी आदर्श विज्ञान। महत्वपूर्ण सिद्धांत, पहला एंगल का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार एक परिवार की आय बढ़ने पे उसका खाने पीने की वस्तुओं पर खर्च का प्रतिशत कम हो जाता है। ग्रेशम का नियम, यदि किसी देश में घटिया और बढ़िया दो प्रकार की मुद्राएं एक साथ चलन में हो तो घटिया मुद्राएं बढ़िया मुद्राओं को चलन से बाहर कर देती हैं। तीसरा, उत्पत्ति ह्रास का नियम। यदि किसी वस्तु के उत्पादन में एक परिवर्तनशील साधन की मात्रा में वृद्धि की जाए तथा अन्य साधनों को स्थिर रखा जाए तो एक निश्चित बिंदु के पश्चात परिवर्तित साधन की अतिरिक्त मात्राओं से प्राप्त सीमांत उत्पादन घट जा घटता चला जाता है। इस प्रवृत्ति को अर्थशास्त्र में उत्पत्ति ह्रास नियम का ह्रासमान प्रतिफल का सिद्धांत कहते हैं। परिवर्तित साधन की मात्रा में वृद्धि करने पर सीमांत उत्पादन में अनुपातिक दृष्टि से तीन प्रकार की प्रवृत्तियां देखने को मिलती हैं। पहला, सीमांत उत्पादन घट जाएगा या समान रहेगा या बढ़ जाएगा। आधुनिक अर्थशास्त्री इन तीनों अवस्थाओं को सम्मिलित रूप से परिवर्तनशील अनुपातों का सिद्धांत कहते हैं। उत्पत्ति ह्रास का नियम पर आधारित अन्य नियम भी हैं, जो है पहला माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत, दूसरा रिकार्डो का लगान सिद्धांत, तीसरा सीमांत उत्पादकता सिद्धांत। कृषि क्षेत्र में उत्पत्ति ह्रास का नियम शीघ्रता से लागू होता है क्योंकि कृषि क्षेत्र में श्रम विभाजन का अभाव होता है। चौथा नियम है कीन्स का रोजगार सिद्धांत। इन्होंने 1936 में प्रकाशित अपनी पुस्तक general theory of employment interest and money को की प्रस्तावना में से के बाजार नियम का घा, पर घातक प्रहार किया और प्रतिष्ठित विचारधारा को अस्वीकृत करते हुए रोजगार का एक क्रमबद्ध तथा व्यवस्थित सिद्धांत प्रस्तुत किया। कीन्स के अनुसार अर्थशास्त्र में रोजगार का स्तर कुल उत्पादन की मात्रा पर निर्भर करता है। कुल उत्पादन मात्रा प्रभावपूर्ण मांग की मात्रा पर निर्भर करती है, अर्थात रोजगार की मात्रा प्रभावपूर्ण मांग पर निर्भर करती है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में प्रभावपूर्ण मांग या समर्थ मांग में कमी से बेरोजगारी उत्पन्न होती है।
से का बाजार नियम कहता है कि पूर्ति स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करती है। यह नियम वस्तु विनिमय और मुद्रा विनिमय दोनों पर लागू होते हैं। इसके अनुसार अर्थव्यवस्था में सामान्य अत्युत्पादन के फलस्वरूप सामान्य बेरोजगारी संभव नहीं है। कीन्स के रोजगार का तार्किक प्रारंभिक बिंदु समर्थ मांग का सिद्धांत है। इसके अनुसार समर्थ के निर्धारक तत्व दो हैं, समग्र मांग फलन और दूसरा समग्र पूर्ति फलन। किसी अर्थव्यवस्था में समग्र पूर्ति फलन उद्यमियों की कुल लागतों तथा समग्र मांग फलन उनकी कुल प्राप्तियों का प्रतिनिधित्व करती है। अर्थव्यवस्था में वह मांग समर्थ मांग होती है जहां अर्थव्यवस्था में रोजगार स्तर, उत्पादन स्तर तथा आय स्तर तीनों बराबर हो। कीन्स के अनुसार अवसाद से किसी अर्थव्यवस्था को बाहर निकालने के लिए यह आवश्यक है कि सरकार राजकोषीय नीति का सहारा ले तथा सार्वजनिक व्यय में वृद्धि लाए। रोजगार बढ़ाने के लिए कीन्स ने लचीली मजदूरी नीति के बदले लचीली मुद्रा नीति का समर्थन किया। पांचवा सिद्धांत है हमारा नकदी लेन देन सिद्धांत। इसका प्रतिपादन फिशर ने किया था। इस सिद्धांत के अनुसार मुद्रा का परिमाण ही कीमत स्तर अथवा मुद्रा के मूल्य का मुख्य निर्धारक है। फिशर के अनुसार यदि अन्य चीजें स्थिर रहें तो जो जो मुद्रा संचालन की मात्रा बढ़ती है त्यों त्यों कीमत स्तर भी प्रत्यक्ष अनुपात में बढ़ता है और मुद्रा का मूल्य भी घटता जाता है और विलोमशतः भी। यदि मुद्रा की मात्रा दुगनी कर दी जाए तो कीमत स्तर भी दुगना हो जाएगा और मुद्रा का मूल्य आधा हो जाएगा और ठीक इसके विपरीत यदि मुद्रा की मात्रा घटकर आधी हो जाए तो कीमत स्तर गिर गिरकर आधा रह जाएगा और मुद्रा का मूल्य दुगना हो जाएगा। उत्पादन फलन। उत्पादन के साधनों तथा उत्पादन की मात्रा में संबंध को उत्पादन फलन कहते हैं। यह साधनों तथा उत्पादन के बीच तकनीकी संबंध को प्रकट करता है। जब कुल उत्पादन अधिकतम होता है तो सीमांत उत्पाद शून्य होता है। सीमांत उत्पाद शून्य और ऋणात्मक हो सकता है, लेकिन औसत उत्पाद न तो कभी शून्य हो सकता है और न ही ऋणात्मक। औसत तथा सीमांत उत्पाद वक्र एक दूसरे को उस बिंदु पर काटते हैं जहां पर औसत उत्पाद अधिकतम होता है, लेकिन इस बिंदु पर सीमांत उत्पाद वक्र नीचे की ओर गिरता हुआ होता है। नेक्स्ट है कॉब डगलस उत्पादन फलन। इस उत्पादन फलन फलन को कॉब और डगलस नामक दो अर्थशास्त्रियों ने प्रतिपादित किया था, इसलिए यह फलन उनके नाम से जाना जाता है। यह फलन रेखीय समरूप उत्पादन फलन का एक रूप है। इसकी महत्वपूर्ण विशेषताएं निम्न है। पहला, इस उत्पादन फलन के अनुसार वस्तु का उत्पादन करने के लिए दोनों साधनों श्रम व पूंजी का प्रयोग होना आवश्यक है। यदि इनमें से किसी एक साधन का प्रयोग नहीं होता है तो वस्तु का उत्पादन शून्य होगा। इस फलन के अनुसार यदि एक साधन स्थिर रहने पर दूसरे साधन की मात्रा बढ़ाई जाती है तो परिवर्तनशील साधन की सीमांत उत्पादकता घटती है। इस फलन के अनुसार पैमाने के प्रतिफल स्थिर होते हैं, अर्थात श्रम तथा पूंजी को किसी अनुपात में बढ़ाने से वस्तु का उत्पादन भी उसी अनुपात में बढ़ता है। इस फलन के अनुसार तकनीकी प्रतिस्थापन की लोच इकाई के बराबर होती है। मांग, प्रभावपूर्ण इच्छा ही मांग है। यदि अन्य बातें समान रहे तो मूल्य बढ़ने से मांग घटती है और मूल्य घटने से मांग बढ़ती है। गिफिन वस्तु में मांग का नियम लागू नहीं होता है। मांग की लोच बराबर मांग में अनुपातिक परिवर्तन बटा मूल्य में अनुपातिक परिवर्तन। गिफिन वस्तुएं गिफिन वस्तुएं निम्न कोटि की वस्तुएं होती हैं। मूल्य में वृद्धि होने पर गिफिन वस्तुओं की मांग बढ़ जाती है तथा मूल्य में कमी होने पर इसकी मांग कम हो जाती है। इस विरोधाभास को गिफिन विरोधाभास की संज्ञा दी जाती है। आवश्यक व्यक्तियों की वस्तुओं की मांग बेलोचदार, आरामदायक वस्तुओं की मांग लोचदार तथा विलासिता संबंधी वस्तुओं की मांग अत्यधिक लोचदार होती है। जब किसी वस्तु के स्थानापन्न उपलब्ध होते हैं तो उसकी मांग लोचदार होती है। वस्तु के वैकल्पिक प्रयोग संभव होने पर मांग लोचदार होती है, पूरक वस्तु की मांग बेलोचदार होती है। यदि समाज में धन का असमान वितरण है तो मांग की लोच बेलोच होती है, जबकि धन का समान वितरण होने पर मांग की लोच अत्यधिक लोचदार होती है। मार्शल के अनुसार मांग की लोच को समय तत्व भी प्रभावित करता है। कीमत की मांग पर होने वाली प्रतिक्रिया की अवधि जितनी कम होगी, मांग की लोच उतनी बेलोच होगी। इसके विपरीत समय की अवधि जितनी अधिक होगी, मांग की लोच उतनी ही लोचदार होगी। जिन वस्तुओं पर व्यय किया जाने वाला प्रतिशत बहुत अधिक होता है, उनकी मांग लोचदार होती है तथा जिन पर आय का बहुत थोड़ा भाग व्यय किया जाता है, उनकी मांग बेलोचदार होती है। अर्थशास्त्र प्रमुख पुस्तक। पुस्तक है वेल्थ ऑफ नेशन, ऑथर है Adam Smith. Foundation of economic analysis Samuelson. Principle of economics Marshall. Nature and significance of economic science Robinson. Das Kapital Karl Marx. The theory of employment interest and money J M Keynes. General theory of employment interest and money Keynes. How to pay for war Keynes. मुद्रा के मूल्य में परिवर्तन। मुद्रा मूल्य में होने वाले परिवर्तन के मुख्य चार रूप होते हैं: मुद्रास्फीति, अवस्फीति, मुद्रा या फिर मुद्रा संकुचन, मुद्रा संस्फीति, मुद्रा अपस्फीति। मुद्रास्फीति इन्फ्लेशन। मुद्रास्फीति वह स्थिति है जिसमें कीमत स्तर में वृद्धि होती है तथा मुद्रा का मूल्य गिरता है। यानी मुद्रास्फीति वह अवस्था है जब वस्तुओं की उपलब्ध मात्रा की तुलना में मुद्रा तथा साख की मात्रा में अधिक वृद्धि होती है और परिणाम स्वरूप मूल्य स्तर में निरंतर व महत्वपूर्ण वृद्धि होती है, जिससे वस्तुएं महंगी हो जाती हैं।
इसमें देनदार को हानि होती है और लेनदार यानी ऋणी को लाभ होता है। भारत में मुद्रास्फीति थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा मानी जाती है। मुद्रा आपूर्ति की वृद्धि पर नियंत्रण कर मुद्रास्फीति को स्थायी रूप से नियंत्रित किया जा सकता है। कीन्स के अनुसार वास्तविक मुद्रास्फीति पूर्ण रोजगार बिंदु के बाद ही उत्पन्न होती है। पूर्ण रोजगार बिंदु से पूर्व उत्पन्न होने वाली स्फीति आंशिक स्फीति कहलाती है, जो प्रेरणात्मक होती है। मुद्रास्फीति से अभिप्राय बढ़ती हुई कीमतों के क्रम से है, न कि बढ़ी हुई कीमतों की स्थिति से। अत्यधिक मुद्रा निर्गमन से उत्पन्न स्थिति को चलन स्फीति कहते हैं। उदार ऋण नीति के फलस्वरूप व्यापारिक बैंकों द्वारा अत्यधिक साख निर्गमन के कारण उत्पन्न स्फीति को साख स्फीति कहा जाता है। वस्तुओं और सेवाओं की तेजी से बढ़ती मांग के फलस्वरूप तेजी से बढ़ती मुद्रा की सक्रियता के कारण बढ़ने वाली कीमतें मांग प्रेरित स्फीति उत्पन्न करती है। वस्तुओं की उत्पादन लागत बढ़ जाने के कारण जब वस्तुओं की कीमतों को बढ़ाया जाता है, तब इसे लागत प्रेरित स्फीति कहते हैं। बजट के घाटे को पूरा करने के लिए हीनार्थ प्रबंधन के अंतर्गत नए नोटों को छापा जाना मुद्रा पूर्ति का विस्तार करता है, जिससे कीमतों में वृद्धि होती है। इसे हीनार्थ प्रेरित स्फीति या बजटीय स्फीति कहा जाता है। अवमूल्यन के फलस्वरूप अवमूल्यन के फलस्वरूप निर्यात बढ़ने तथा देश में आंतरिक पूर्ति घट जाने से वस्तुओं की कीमतें बढ़ने लगती है, जिससे अवमूल्यन जनित स्फीति कहते हैं। खुली मुद्रास्फीति, इसमें समाज में की बढ़ती हुई आय के उपभोग पर कोई नियंत्रण नहीं लगाया जाता, जबकि दबी मुद्रास्फीति में उपभोग की मात्रा पर नियंत्रण लगा दिया जाता है। मुद्रा मुद्रास्फीति का प्रभाव, पहला, उत्पादक वर्ग को लाभ होता है, जैसे कृषक, उद्योगपति, व्यापारी। ऋणी को लाभ तथा ऋणदाता को हानि होती है। निश्चित आय वाले वर्ग को हानि होती है, जबकि परिवर्तित आय वाले वर्ग को लाभ होता है। समाज में आर्थिक विषमताएं बढ़ जाती हैं, धनी वर्ग और धनी तथा निर्धन वर्ग और निर्धन होता चला जाता है। व्यापार संतुलन पक्ष में हो जाता है, जबकि आयात में वृद्धि तथा निर्यात में कमी हो जाती है। मुद्रा प्रसार के लिए उत्तरदायी सरकार की नीतियाँ: हीनार्थ प्रसार प्रबंधन, अतिरिक्त मुद्रा निर्गमन, उदार ऋण एवं साख नीति, युद्धजनित अनुत्पादक व्यय, प्रतिगामी कराधान नीति, प्रशुल्क एवं व्यापार नीति, कठोर उद्योग नीति। मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के उपाय। पहला, राजकोषीय नीति, संतुलित बजट बनाना, सार्वजनिक व्यय विशेषकर अनुत्पादक व्यय पर नियंत्रण रखना, प्रगतिशील करारोपण, सार्वजनिक ऋण में वृद्धि करना, बचत को प्रोत्साहित करना, उत्पादन में वृद्धि करना। मौद्रिक उपाय, मुद्रा निर्गमन के नियमों को कठोर बनाना, मुद्रा की मात्रा को संकुचित करना, कठोर शाख नीति अपनाना। नेक्स्ट है हमारा मुद्रा संकुचन या मुद्रा अवस्फीति, जिसको हम लोग डिफ्लेशन भी कहते हैं। यह मुद्रास्फीति की विपरीत अवस्था है। इसमें मुद्रा का मूल्य बढ़ता है और वस्तुओं एवं सेवाओं का मूल्य घटता है। प्रोफेसर पीगू के अनुसार मुद्रा संकुचन के दो प्रमुख लक्षण हैं। उत्पादन में वृद्धि मुद्रा की मात्रा से अधिक होती है, मूल्यों में गिरावट आती रहती है। मुद्रा संकुचन निम्न परिस्थितियों में दृष्टिगोचर होता है। पहला, मौद्रिक आय यथावत अथवा गिरती रहे पर वस्तुओं का उत्पादन बढ़े। दूसरा, मौद्रिक आय तथा उत्पादन दोनों घटे परंतु मौद्रिक आय में कमी अधिक हो। मौद्रिक आय तथा उत्पादन दोनों बढ़े परंतु उत्पादन में वृद्धि अपेक्षाकृत अधिक हो। उत्पादन यथावत रहे परंतु मौद्रिक आय घटे जब वस्तुओं की पूर्ति मांग से अधिक हो। मुद्रा संकुचन डिफ्लेशन को रोकने के उपाय। पहला मौद्रिक उपाय, पहला मुद्रा का अधिक निर्गमन, दूसरा साख मुद्रा का विस्तारण। दूसरा राजकोषीय उपाय, इसमें पहला है सार्वजनिक व्यय में वृद्धि, दूसरा करारोपण में कमी, तीसरा ऋणों का भुगतान, चौथा आर्थिक सहायता एवं अनुदान में वृद्धि। नेक्स्ट है अन्य उपाय, जिसमें पहला है निर्यात में वृद्धि तथा आयात में कमी, पूर्ति पे नियंत्रण। मुद्रा अवस्फीति अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्रियाओं को समाप्त करके बेरोजगारी बढ़ाती है, जिससे संपूर्ण अर्थव्यवस्था निष्क्रिय एवं निर्जीव होकर मंदी के दौर में फंस जाती है। नेक्स्ट है हमारा मुद्रा संस्फीति, जिसे रिफ्लेशन भी कहते हैं। वह प्रक्रिया जिसमें जानबूझकर मुद्रा और साख की मात्रा में वृद्धि करके वस्तु मूल्यों में वृद्धि का प्रयास किया जाता है। संस्फीति प्राय अर्थव्यवस्था में व्याप्त मंदी से छुटकारा प्राप्त के लिए, प्राप्ति के लिए किया जाता है। मुद्रास्फीति और संस्फीति की प्रकृति लगभग एक सी होती है। दोनों ही मुद्रा की मात्रा बढ़ाती है तथा कीमतों में वृद्धि होती है, परंतु दोनों में कुछ महत्वपूर्ण अंतर होता है। संस्फीति जानबूझकर नियंत्रणात्मक रूप में बिगड़ी हुई स्थिति को सुधारने के लिए बनाई जाती है, जबकि मुद्रास्फीति प्राय अनियंत्रित एवं परिस्थिति जन्य होती है। नेक्स्ट है मुद्रा अपस्फीति, डिसइन्फ्लेशन। मुद्रा अपस्फीति के अंतर्गत वे सब क्रियाएं, नीतियां व उपाय आते हैं जो मुद्रास्फीति के वेग को रोकने के लिए किए जाते हैं। मुद्रा अपस्फीति एवं मुद्रा संकुचन, संकुलन में, संकुचन में तुलना। मुद्रा अपस्फीति या विस्फीति देश में मंदी की स्थिति उत्पन्न करती है, जबकि मुद्रा अपस्फीति कीमत स्तर को सामान्य व्यवस्था में लाने के लिए बनाई जाती है। मुद्रा अवस्फीति नियोजन रूप में एक निर्धारित नीति के अनुसार की जाती है, जबकि मुद्रा संकुचन स्वयं उत्पन्न होती है। मुद्रा अवस्फीति देश की आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए होती है, जबकि मुद्रा संकुचन से देश को हानि होती है। मुद्रा संकुचन एवं मुद्रा अवस्फीति दोनों ही गिरती हुई कीमतों का सूचक है तथा दोनों की प्रकृति लगभग एक सी होती है। गतिहीन स्फीति या निस्पंद स्थिति, स्टैगफ्लेशन और स्लम्पफ्लेशन, यह उस स्थिति का द्योतक है जब अर्थव्यवस्था में तो एक ओर कीमतें बढ़ती हैं तथा दूसरी ओर आर्थिक विकास अवरुद्ध होकर अर्थव्यवस्था में निष्क्रियता और जड़ता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। अर्थात इसमें आर्थिक निष्क्रियता अथवा विकास में स्थिरता तथा स्फीति एक साथ मौजूद रहते हैं। निस्पंद स्फीति स्लम्पफ्लेशन में मुद्रास्फीति, महंगाई, बेरोजगारी तथा उत्पादन में जड़ता साथ साथ विद्यमान रहते हैं। सैमुअल्सन के शब्दों में निस्पंद स्फीति एक नई बीमारी है जिसमें वस्तुओं के मूल्यों तथा मजदूरी की दरों में वृद्धि होती है, किंतु साथ साथ बेरोजगारी में भी वृद्धि होती है और उत्पादित किया हुआ माल बिकना कठिन हो जाता है। निस्पंद स्फीति उत्पन्न होने के कारण, स्लम्पफ्लेशन उत्पन्न होने के कारण मुद्रा की मात्रा में तेजी से वृद्धि, मजदूरी दरों में तीव्र वृद्धि, प्राकृतिक प्रकोप, विदेशी व्यापार में घाटा, उत्पादन लागत में वृद्धि, लंबे समय तक मुद्रास्फीति की स्थिति का बने रहना। लॉरेंज कर्व, आय के वितरण में व्याप्त विषमताओं को प्रदर्शित करने वाले वक्र को लॉरेंज वक्र कहते हैं। लॉरेंज वक्र आर्थिक विषमता की माप करता है। गिनी गुणांक, आय या संपत्ति के वितरण में व्याप्त असमानता की सांख्यिकी माप गिनी गुणांक कहलाता है। गिनी गुणांक का मान जितना अधिक होगा, समाज में विषमता भी उतनी अधिक होगी। कुज कुजनेट्स वक्र, साइमन कुजनेट्स के अनुसार प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि के साथ साथ प्रारंभ में आय की विषमता बढ़ती है तथा बाद में आय की वृद्धि के साथ आय वितरण की विषमता कम होने लगती है। यदि हम इन दोनों के संबंध को वक्र द्वारा प्रदर्शित करें तो वह उल्टे यू आकार की प्राप्त होती है। इस चक्र को, इस वक्र को ही कुजनेट्स वक्र कहते हैं। फिलिप्स वक्र, किसी भी अर्थव्यवस्था में फिलिप्स वक्र द्वारा बेरोजगारी की दर एवं मुद्रास्फीति के व्युत्क्रम संबंधों को दर्शाया जाता है। यदि किसी भी देश में बेरोजगारी की दर कम है तो मजदूरी दर अधिक होगी, यदि बेरोजगारी की दर अधिक है तो मजदूरी दर कम होगी। अतः फिलिप्स वक्र बेरोजगारी तथा मुद्रा मुद्रा मजदूरी के बीच वस्तु विनिमय को व्यक्त करता है। पर्यावरणीय कुजनेट्स वक्र, आर्थिक विकास की दर तथा प्रदूषण के केंद्रीकरण के मध्य पाए जाने वाले संबंध को प्रदर्शित करने वाले वक्र को कुजनेट्स पर्यावरणीय वक्र कहते हैं।
लाफर वक्र, यदि करारोपण की दरों को कम कर दिया जाए तो सरकार को प्राप्त होने वाले राजस्व में वृद्धि होती है, लेकिन यह वृद्धि एक सीमा से अधिक कमी कर दिए जाने पर करागत राजस्व में कमी आएगी। प्रस्ताव वक्र, सर्वप्रथम मार्शल तथा एजवर्थ ने इसे प्रयोग किया था, लेकिन अब मील के पारस्परिक मांग सिद्धांत, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से लाभ विनिमय दर सिद्धांत और प्रशुल्क सिद्धांत की व्याख्या करने के लिए इसे प्रयोग किया जाता है। किसी देश का प्रस्ताव वक्र उस सापेक्ष वस्तु कीमत को निर्धारित करता है जिस पर व्यापार होता है। यह उस देश की निर्यात योग्य वस्तु की विविध मात्राओं को प्रदर्शित करता है जिन्हें वह देश विविध अंतर्राष्ट्रीय कीमत पर आयात योग्य वस्तु से विनिमय करने को तैयार है। व्यापार उदासीनता वक्र, इसका विकास जेम्स मीथ ने किया। व्यापार उदासीनता वक्र घरेलू उत्पादन तथा उपभोग में होने वाले परिवर्तनों को दर्शाता ही है, साथ ही व्यापार शर्तों और व्यापार के परिणाम में परिवर्तनों से वास्तविक आय में होने वाले परिवर्तन को दिखा दिखाता है।